दिल्ली में नहीं कम हुआ है प्रदूशन, चादी चौक में प्रदूशन का स्तर बेहत खराब की ओर चला गया है भीरभार वाली जगहों पर आखों में अब लोगों को जलन महसूस होने लगी है लगातार हाल फिलहाल में दिल्ली की हवा में जहर पड़ता गया है वायू प्रदूशन खतरनाक लेवल को पार करता चला गया है चादी चौक में वायू प्रदूशन ज़ादा खतरनाक हो रहा है लोगों को अब वहाँ पर जलन महसूस होने लगी है जो लोग वहाँ पर हैं उन्हें अब धिकत महसूस होने लगी है एक तरफ कुरोना महामारी से लोग परिशान है तो दूसरी तरफ दिल्ली की हवाओं में जहर घुलता जा रहा है और यह जहर लोगों को खासा परिशान कर रहा है इस समय हम राजपत पे आपको दिखा रहे हैं किस तरह से इस पुरे जगह पे का पुलिशन की स्थी बनी लेकिन कुछ दूसरे इलाकों की बात करें जैसे चान्दी चौक के इलाके की बात करें तो वहाँ पर पी एम 2.5 352 की स्थी पर है यानि की काफी ज़्यादा खतरना की स्थी पर पहुँच चुका है आपको बताएं कि लगातार पॉलिशन जो है उस पर नज़र रखी जा र द्योग से पॉलिशन हो या फिर रेस्टोरेंट होटल्स जो खुल रहे हैं उससे पॉलिशन हो वो धीरे-दीरे बढ़ता जा रहा है और कहीं न कहीं इसका आने वाले समय में गंभी परिणाम भुगतना पड़ेगा दिल्ली में आगर बात करें तो हैड्रोजन बसस जो है वो चलाई जा रही है ताकि जो है पॉलिशन की स्तिती को और कंट्रोल किया जा सके नहीं नहीं तकनीक लाने की कोशिश की जा रही है उसके बावजूद पॉलिशन को कम नहीं किया जा रहा है हाली में आपको बताएं कि बताये गया था कि पराली जो जलाई आती हर्याणा पंजाब में उससे सिर्फ 6 फीसिदी ही पॉलिशन दिल्ली में आता है और दिल्ली में पॉलिशन बढ़ने का कारण जो है दिल्ली में खुद जो जनरेटिव पॉलिशन होता है उसकी वज़े से है जायर तोरपाई इसको लेकर के सरकार को गंभीरता से सोचना होगा क्योंकि इस बार कोरोना भी है और पॉलिशन भी है जो लोगों को खासा परिशान कर रहा है विडियो जैनेर के साथ सज्द आमिर उसेन न्यूस नेशन दिली